चलिए आज बनाते हैं सूजी की ऐसी रेसिपी जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही जल्द बनकर तैयार भी हो जाती है। तो चलिए फटाफट से रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप के करीब सूजी लिया है। अब हम इसे बाउल में डाल देते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन बाई हाफ कप के करीब दही और इसके बाद हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
और
मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, बारीक कटा हुआ हरी मिर्च one by half table spoon के करीब और बारीक कटा हुआ अदरक one by half table spoon के करीब। अब हम इसे फिर से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद अब आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा सा ना सूखा सूखा सा नज़र आ रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें ऐड करेंगे पानी वन बाई फोर्थ कप के करीब।
आप
यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालना जिससे हमारा जो बैटर हो ना एकदम ठीक तैयार हो। तो पानी डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद अब हम इसे ढककर कम से कम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि हमने जो पानी डाला है ना सूजी अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब कर ले और सूजी फूल भी जाए। और 10 मिनट बाद अब हम प्लेट को हटाएंगे और इसमें ऐड करेंगे वन बाई फोर्थ टेबल स्पून के करीब बेकिंग सोडा और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम हाथों को पानी से भिगो लेंगे और इसके बाद हमने जो बैटर तैयार किया वो हाथ पे डालेंगे और अच्छी तरीके से गोलाकार शेप दे देंगे और इसे तेल में डाल देंगे। और उसके बाद हम इसे मीडियम फ्लेम पे दोनों साइड से उलट पुलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। बहुत ही अच्छी तरीके से फ्राई हो गया है तो अब हम इसे निकाल देते हैं और इसी तरीके से मैंने सभी को फ्राई कर लिया है। अब हम इसे एकदम ठंडा पानी में डालेंगे। हमारा जो पानी है ना वो रूम टेम्परेचर पे ही नॉर्मल पानी है। और ठंडा पानी में डालने के बाद अब हम इसे डिप कर कर छोड़ देते हैं। तब तक हम क्या करेंगे, कटोरी में डालेंगे दही, चीनी और एक पिंच के करीब काला नमक और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
और
मिक्स करने के बाद अब हम इसे अलग रख देते हैं। तो अब हम चलते हैं बाउल की तरफ जिसमें हमने ना वो बड़ा बना के रखा था। तो अब हम एक वड़ा लेंगे और इसे अच्छी तरीके से प्रेस करके पानी को निकाल देंगे। वड़ा भी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम सभी को प्लेट में डाल देंगे और हमने जो दही मिक्स करके रखा था ना ऊपर से वो दही डाल देंगे। और इसके बाद हम इसके ऊपर से डालेंगे इमली की खट्टी मीठी सी चटनी और फिर हम डाल देंगे हरी चटनी। और इसके बाद हम डालेंगे एक पिंच के करीब भुना जीरा पाउडर, एक पिंच के करीब लाल मिर्च पाउडर और एक पिंच के करीब यानी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। तो बस अब हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सूजी का dahi vada बनकर तैयार है। मेरे कहने पे आप एक बार इसे ज़रूर से ट्राई करना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलो बाय।